नमस्कार मित्रों, <clears throat> Gyandeep online Classes में आपका स्वागत है। और आपको एक सूचना दे दें, अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं क्रमबद्ध तरीके से तो आप हमारे App को ज्वाइन कर लें, जिसका कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया रहता है। वहां से जाएं और वहां जुड़ करके ऐप इंस्टॉल करके मन चाहे कोर्स में आप रजिस्टर्ड हो लें, चाहे आप टीजीटी के हों या आरओ आरओ या पीसीएस के हों। जैसा कि अभी आज के न्यूज़पेपर में दे भी दिया है कि पीसीएस की विज्ञप्ति जल्द आ जाएगी। 400 पदों के लिए विज्ञप्ति के लिए न्यूज़पेपर में अनाउंसमेंट हो चुका है, ठीक है। तो विज्ञप्ति आने में बहुत देर नहीं है और परीक्षा आपकी जून में होनी तय है, इसलिए बेटर होगा कि आप जो है Classes चालू कर दें और अपना अध्ययन जो है थोड़ा तीव्र गति से पकड़ाएं, समय बहुत कम है, ठीक है। तो हम लोग हिमालय, उत्तर भारत के हिमालय पर्वतीय क्षेत्र की चर्चा कर रहे थे। आ, इसमें जो है कल की चर्चा जो हुई थी वो ट्रांस हिमालय की हुई थी। आज हम लोग चर्चा करेंगे बृहद हिमालय की, ठीक है। जैसा कि आरेख में आप इससे पहले जान चुके हैं कि सबसे ऊपर जो है आपका कराकोरम, फिर लद्दाख, फिर जास्कर, उसके जस्ट बाद जो है आपकी ये जो श्रेणी आती है ये बृहद हिमालय की आती है, ठीक है। और इस बृहद हिमालय श्रेणी का विस्तार जो है जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश होते हुए आगे चला जाता है, ठीक है। जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक आपका इसका विस्तार देखने को मिलता है। अगर वैसे भारतीय क्षेत्र में विस्तार की बात की जाए तो आपका जम्मू कश्मीर का नंगा पर्वत, ठीक है, दिखा सकते हैं इसको हम, जम्मू कश्मीर का नंगा पर्वत या फिर एक जो है हम भारत का मैप निकाले हैं, हालांकि देख लेते हैं इसमें, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जम्मू कश्मीर के नंगा पर्वत, ये आपका जो है नंगा पर्वत यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये, ठीक है, नंगा पर्वत। यहाँ आप देख लीजिए, यहाँ पर ग्रेटर हिमालय लिखा हुआ है, ठीक है, ग्रेटर हिमालय लिखा हुआ है। तो जम्मू कश्मीर के नंगा पर्वत से ये आपका शुरू होता है और इस भारतीय क्षेत्र के दूसरे छोर पश्चिमी सिरे पर जा, पूर्वी सिरे पर आ जाइए तो आपका यहाँ पर नामचा बरवा दिख रहा होगा, ये नामचा बरवा दिख रहा होगा। कहने का मतलब ये है कि जम्मू कश्मीर से न, जम्मू कश्मीर के नांगा पर्वत से लेकर के अरुणाचल प्रदेश के नामचा बरवा तक इसका विस्तार आपका भारतीय क्षेत्र में पाया जाता है, ठीक है, भारतीय क्षेत्र में पाया जाता है। अगर हम बात करें इस नामचा बरवा पर्वत की तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा जूम करके हम दिखा दे रहे हैं कि इस न, नामचा बरवा पर्वत क्षेत्र के पास से ही आपकी जो सांगपो नदी है, जिसे कि चीन में सांगपो कहा जाता है, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग हो जाती है और फिर असम में आकर के ब्रह्मपुत्र हो जाती है। ये सांगपो नदी जो है आप इसी नामचा बरवा पर्वत से मुड़ करके भारतीय क्षेत्र।
है। तो यहाँ पर जो है कहने का मतलब सीधा सा है कि आपका नामचा बरवा पर्वत से लेकर पूर्व पश्चिम में नंगा पर्वत तक जो है इसका विस्तार देखने को मिलता है। किसका विस्तार? तो आपका जो है ये बृहद हिमालय का विस्तार देखने को मिलता है। बात क्लियर हो गई होगी इतनी। जहां तक इसकी उत्पत्ति की बात करें, बृहद हिमालय की उत्पत्ति, अब कहें ट्रांस हिमालय की उत्पत्ति क्यों नहीं बताया गया? भाई ट्रांस हिमालय जो है प्राचीन भूखंड जो गोंडवाना क्रम की चट्टान, अंगारा लैंड की चट्टान थी, उसके अवशेष से बनी हुई थी, तो वो तो बहुत प्राचीन है, ठीक है। इसकी उत्पत्ति जो हुई है ये आपके टेथिस सागर में हुई है। थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे, एक विश्व के मैप में हम लोग की जो शब्द बोला जा रहा है, हालांकि ये चीज हम चर्चा जो है विश्व भूगोल में कर चुके हैं, फिर भी एक बार आपको रिवाइज करा दे रहे हैं। जो हिमालय पर्वत की उत्पत्ति का जहां तक प्रश्न है वो कहां से कैसे हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका जो है विश्व का पर्वत दिख रहा होगा। हम भारतीय क्षेत्र में अगर हम यहाँ पर प्लेटों की बात कर लें, थोड़ा सा विश्व भूगोल में चलें, थोड़ी सी प्लेटों की बात कर लें, तो आप पाए होंगे अगर वर्ल्ड ज्योग्राफी हमारी पढ़े हैं तो ये जो है आंध्र महासागरीय क्षेत्र है, ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका पश्चिम की तरफ खिसक रहा है, साउथ अमेरिका पश्चिम की तरफ खिसक रहा है, अफ्रीका जो है उत्तर पूर्व की तरफ, यूरेशियाई प्लेट पूर्व की तरफ खिसक रही, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट उत्तर पूर्व की तरफ खिसक रही है। इस इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट में आपका इंडिया और ऑस्ट्रेलिया वाला क्षेत्र आता है और यूरेशिया वाले प्लेट में ये आता है। इस हिसाब से अगर हम इसके स्थिति की बात करें, जो आपकी प्लेटों की स्थिति है, ये आपका हिमालय पर्वत से लेकर इधर, हिमालय पर्वत भी ना कहें, सबसे पहले अगर शुरुआती दौर की बात करें तो ये प्लेट आपकी जो है इस प्रायद्वीपीय भारत से ही इधर थी, ठीक है, प्रायद्वीपीय भारत से ही है। और बीच में जो ये हिमालय पर्वतीय क्षेत्र और मैदानी क्षेत्र है, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र और मैदानी क्षेत्र है, आपको हम इसको थोड़ा सा जूम करके दिखा दे रहे हैं। ये आपका जो है भारतीय क्षेत्र की अगर हम बात करें तो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट आपकी यही है, ठीक है, यही है प्रायद्वीपीय भारत के क्षेत्र को लेकर, इसी के नीचे है। इसके ऊपर जो ये आपका ये प्लेन जो दिख रहा है, ये मैदानी क्षेत्र और ये हिमालय पर्वतीय क्षेत्र, ये वाला हिस्सा जो है, इसके ऊपर जो था आपका अंगारा लैंड था, ठीक है, अंगारा लैंड है, है ना, अंगारा लैंड था। और ये जो था आपका टेथिस सागर था, ठीक है, टेथिस सागर, जिसे आप टेथिस भूसन्नति के नाम से भी जानते हैं। हुआ क्या कि आपका जो है इस समय जो इसमें यहां से बहने वाली नदियां हैं, ये बह करके यहाँ अवसादीकरण की, अवसाद जमा की, और इधर से आने वाली नदियां अवसाद जमा की, और इसके उत्तर पूर्व खिसकाव होने की वजह से जो इसमें अवसाद जमा था, मलबा जमा था, टेथिस सागर में जब दबाव पड़ा तो वही ऊपर उठ गया और टेथिस सागर का अस्तित्व समाप्त हो गया। टेथिस सागर का अस्तित्व यहाँ से समाप्त हो जाता है। और इससे जो है सबसे उत्तरी सिरा जो इसका था, जो अवसादीकरण वाला था टेथिस सागर का, ये आपका बलित होकर के बृहद हिमालय का निर्माण कराया। बाद में हिमालय क्षेत्र बना, बृहद हिमालय, बृहद हिमालय के बाद जो है मध्य हिमालय, मध्य हिमालय के बाद शिवालिक श्रेणी बनी, यानी कि बाह्य हिमालय बना, ठीक है। और उसके नीचे वाला एरिया जो है ये मैदानी क्षेत्र में परिणत हो गया। यानी उत्तर भारत का जो मैदानी क्षेत्र है जहाँ की आज हम खड़े हैं, इलाहाबाद या यूपी के अन्य क्षेत्र जो हैं, ये जो मैदानी क्षेत्र है ये आपका टेथिस सागर में है, ठीक है। यहाँ पर बहुत गहरी जो है आपकी अवसादी चट्टान देखने को मिलेगी, ठीक है। बात इतनी क्लियर हो गई होगी। तो कहने का मतलब हमारा ये है, तो उसमें जो ये सबसे जो प्राचीन चट्टान अगर हिमालय पर्वत की बात की जाए, ट्रांस हिमालय को छोड़ दिया जाए, तो सबसे प्राचीन चट्टान जो पर्वतीय खंड जो होगा वो आपका बृहद हिमालय होगा। ये भी पूछा गया, हिमालय का प्राचीनतम श्रेणी बृहद हिमालय होगी। क्यों? क्योंकि ट्रांस हिमालय हिमालय का भाग नहीं है, बल्कि वह अंगारा लैंड चट्टान का भाग है, ठीक है। बात इतनी क्लियर हो गई होगी। और टेथिस सागर में भूसन्नति, टेथिस भूसन्नति में ही अवसादीकरण और बलन की प्रक्रिया के बाद हिमालय पर्वतीय क्षेत्र का निर्माण यहाँ होता है, ठीक है। और ये निर्माण की प्रक्रिया जो है आपकी या बृहद हिमालय की उत्पत्ति, क्वेश्चन पूछा जाता है, टर्शियरी युग सीनोजोइक महाकल्प कब हुई है भाई? तो आप नोट कर सकते हैं टर्शियरी युग, ठीक है, टर्शियरी युग जो है आपका है, और सीनोजोइक महाकल्प, सीनोजोइक महाकल्प, ठीक है, सीनोजोइक महाकल्प में जो है इसकी उत्पत्ति हुई है। सीनोजोइक महाकल्प या टर्शियरी युग में जो है आपकी इसकी उत्पत्ति हुई है, किसकी? बृहद हिमालय में, ठीक है, उत्पत्ति हुई है, ठीक है। और इस, इसकी अगर बात करें टर्शियरी, अगर काल की बात करें तो काल जो होगा वो आपका ओलिगोसीन काल होगा, ठीक है, ओलिगोसीन काल, ओलिगोसीन, ठीक है, ओलिगोसीन काल होगा। महाकल्प आपका सीनोजोइक होगा, युग टर्शियरी होगा और काल के रूप में ओलिगोसीन काल होगा। समय होगी 3.8 करोड़ वर्ष पूर्व, 3.8 करोड़ वर्ष पूर्व बलन की प्रक्रिया होती है और बृहद हिमालय का निर्माण आपका हो जाता है, ठीक है। बृहद हिमालय का निर्माण जो है आपका हो जाता है, यानी कि ग्रेट हिमालय का यहाँ पर जो है ये ग्रेट हिमालय का निर्माण हो जाता है। बात यहाँ तक क्लियर हो गई होगी, ठीक है।
इसमें बहुत सारी पर्वत चोटियां और जो है आपके घाटियां देखने को मिलेंगी। तो एक एक करके जो है हम लोग उसकी चर्चा कर लेते हैं, कौन कौन सी पर्वत चोटियां हैं और उसका एक आरेख भी हम लोग ड्रा कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम चलें, सबसे आ, आ, पश्चिम और उत्तर की तरफ चलें तो इसकी शुरुआत आप देख सकते हैं, हम इसी क्षेत्र में हैं, ठीक है। यहाँ पर इस ग्रेटर हिमालय में जो है, यानी बृहद हिमालय में सबसे पश्चिम की बात करें तो आपका नंगा पर्वत से शुरुआत हम लोग कर देते हैं। याद रखिए यहाँ से क्वेश्चन पश्चिम से पूर्व, पूर्व से पश्चिम तो चोटियों को पूछता है, क्रम से मिलाने के लिए आपका यहाँ पर क्वेश्चन बनता है, इसलिए इसको याद रखेंगे, ठीक है। तो सबसे पश्चिम में जो है आपका नंगा पर्वत है, नंगा पर्वत, ठीक है। और उसके बाद नंगा पर्वत के आगे हम बढ़ेंगे तो आपको हरामोस भी मिल जाएगा, कहीं कहीं पर हरामोस इसमें दे देता है, कहीं कहीं पर ऊपर दे देता है। हालांकि ये आपका हरामोस है, लेकिन नंगा पर्वत फिर हरामोस आपका होगा। और फिर उसके बाद उत्तराखंड में हम लोग चले आते हैं, चौखंबा, कामेत, केदारनाथ, ये सब पर्वत चोटियां देखने को मिलेंगी। आइए देखते हैं उत्तराखंड की पर्वत चोटियां। तो ये आपका जो है हम आगे, ये आपके उत्तराखंड क्षेत्र में, ठीक है। तो उत्तराखंड क्षेत्र में अलग अलग मैप में अलग अलग चोटी देखने को मिलेगी, हालांकि हम इसको एक जगह संकलित कर देंगे, ठीक है, एक जगह संकलित कर देंगे। तो यहाँ पर जो है सबसे पश्चिम में, उत्तराखंड के सबसे पश्चिम में चौखंबा, फिर कामेत, फिर केदारनाथ, फिर बद, जो है दूनागिरी, केदारनाथ, दूनागिरी, ठीक है। यानी सबसे पहले जो है आपका इधर इसमें दिया नहीं है, चौखंबा है, ठीक है, बंदर पूंछ आपका दिया है, ठीक है, चौखंबा यहाँ दिया है, बंदर पूंछ सबसे पहले आपका इधर चले तो बंदर पूंछ जो कि अभी छूट गया था, ठीक है, जान लीजिए बंदर पूंछ यहाँ पे जो है आपका बंदर पूंछ, ठीक है, बंदर पूंछ आपका ये है, ठीक है, बंदर पूंछ। फिर देखिए चौखंबा है, कामेत है, ठीक है, दूनागिरी है, और फिर आप चले आइए तो यहाँ पे जो है तुलसी दिख रही होगी, और जो है तुलसी का नहीं, सॉरी त्रिशूल, त्रिशूल दिख रही होगी, त्रिशूल, फिर नंदकोट, फिर नंदा देवी, ठीक है, नंदा देवी ये आपको मिल रही होगी। कुछ और पर्वत चोटियां आपको मिलेगी। फिलहाल जान लीजिए बंदरपूंछ, फिर आपका चौखंबा, कामेत, दूनागिरी, त्रिशूल, नंदकोट और नंदा देवी, ये पर्वत चोटियां हैं। एक दूसरे प्राचीन मैप, थोड़ा सा पुराने मैप में, प्राचीन नहीं थोड़ा सा पुराने मैप में चले तो वहां पर फिर से इसी चोटियों को देखेंगे तो कुछ नई चीजें आपको देखने को मिलेगी। क्या नंगा पर्वत, ठीक है, फिर हरामोश आपका आ जाता है। और फिर चले आइए उत्तराखंड में, तो आप यहाँ पर ये उत्तराखंड आपके सामने है। तो उत्तराखंड में जो है आप यहाँ देख सकते हैं बंदरपूंछ है, ठीक है, कामेत है, ठीक है, और यहाँ पर दूनागिरी बद्रीनाथ, ठीक है, दूनागिरी बद्रीनाथ, त्रिशूल, नंदा देवी, ये आपकी पर्वत चोटियां हैं, ठीक है, जो कि आपके उत्तराखंड क्षेत्र में अवस्थित है, उत्तराखंड क्षेत्र में अवस्थित है, क्रम से याद रखना होगा। इसके अलावा इस जो है पर्वतीय क्षेत्र में या इसमें जो है आपको थोड़ा सा नेपाल में चलना होगा, तो वहां पर जो है आपको मिल जाएगी नेपाल की कुछ चोटियां, जिन्हें की परीक्षा में आपका क्रम से पूछा जाता है, तो इसलिए हमें नेपाल की पर्वत चोटियों को भी जो है देखना होगा, ठीक है, नेपाल की पर्वत चोटियों को भी देखना होगा। बस एक मिनट, मैप आ गया आपके सामने, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नेपाल वाला क्षेत्र है। यहाँ पर जो पर्वत चोटियां हैं आप यहाँ देख सकते हैं, सबसे पश्चिम में जो नेपाल की पर्वत चोटी है वो आपकी पड़ेगी, जूम कर दे रहे हैं, ठीक है, ये आपकी है एपी, ठीक है, सबसे पश्चिम में नेपाल की पर्वत चोटी जो है वो आपकी एपी है, एपी, ठीक है। एपी के बाद अगर आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ देख सकते हैं धौलागिरी, ठीक है, अन्नपूर्णा मंसालू, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मंसालू, क्रम से आप दिमाग में बैठाते चले, ठीक है। सबसे पश्चिम में एपी, फिर धौलागिरी, फिर अन्नपूर्णा, फिर मंसालू, ये आपकी होगी। इसके अलावा मंसालू के बाद जो है अगर आप देखें तो आपको मिल जाएगी, आप देख सकते हैं ये अन्नपूर्णा है, ये धौलागिरी है, मंसालू है, इसके बाद है गौरी शंकर, मकालू और आपका कंचनजंगा, ठीक है। लेकिन यहीं पर मकालू के पहले आप देख सकते हैं जो है माउंट एवरेस्ट है और यही चायो है, ठीक है। यानी अगर आप क्रम से इधर से बात करें तो धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मंसालू, ठीक है, गौरी शंकर, चायो, माउंट एवरेस्ट और आपका जो है मकालू, फिर जो है कंचनजंगा। कंचनजंगा जो है आपका नेपाल इधर से और इधर से सिक्किम क्षेत्र की जो है बाउंड्री बनाती है, बीच में अवस्थित है, ठीक है। यहाँ पर जो आपकी ये पर्वत चोटी दिख रही है माउंट एवरेस्ट आठ हजार आठ सौ पचास, ठीक है, ये जो है विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, साथ ही साथ हिमालय की भी सबसे ऊंची चोटी है। नमस्कार, नमस्कार ललित जी, बहुत दिन बाद दिखे हैं, ठीक है। तो ये हिमालय की जो है आपकी आ, <clears throat> पर्वत चोटी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। बात क्लियर हो गई होगी यहाँ पर, ठीक है। अब जो है हम चलते हैं पूर्वोत्तर क्षेत्र की तरफ, वहां की भी कुछ पर्वत चोटियों का जिक्र हम लोग कर लेते हैं पूर्वोत्तर क्षेत्र की तरफ, ठीक है, क्योंकि इसी से जुड़ा हुआ आपकी पूर्वोत्तर श्रेणी का भी, पूर्वोत्तर क्षेत्र की भी चोटियां आती हैं, ठीक है। तो पूर्वोत्तर का मैप निकालते हैं, चलिए इसी को निकाल देते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पूर्वोत्तर है। यहाँ पे अगर हम देखें, अभी आपने सिक्किम और नेपाल के क्षेत्र में कंचनजंगा को देखा था, तो ये आपकी जो है कंचनजंगा है, ठीक है। इधर आपका सिक्किम है, इधर आपका नेपाल है। क्रम से हम लोग आ रहे हैं, ठीक है, आपका क्रम से यहाँ पर हम लोग आ रहे हैं। इसके बाद जो है अगर हम पर्वत चोटियों की बात करें तो आप इधर देख सकते हैं कि वैसे तो बहुत पर्वत चोटियां हैं, लेकिन जो श्रेणी जो है आपकी अलग है। ये आपका ग्रेटर हिमालय है जो कि अरुणाचल प्रदेश से होता हुआ आगे बढ़ रहा है। और आपको पता है जो ब्रह्मपुत्र नदी है, यहीं पर जो है आपका नामचा बरवा पर्वत हमने दिखाया था, ठीक है। आ, <clears throat> अच्छा अच्छा भाई, ठीक है। तो ये आपकी है, इसी को एक आरेख में हम लोग ड्रा कर लें तो ज्यादा बेटर होगा। पर्वत चोटियों को हम एक आरेख में ड्रा कर लें तो ज्यादा बेटर होगा। आप सादा पेज निकालें और वहां पर इन पर्वत चोटियों को बना लें, ठीक है। तो चलिए हम लोग आते हैं ब्लैंक पेज पे और यहाँ पर जो है पर्वत चोटियों को बनाने का प्रयास हम लोग करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए जो है सबसे पहले हम जो है एक क्रम में ये होगा, इसलिए जो है इसको उस तरह से ना समझा जाए कि स्थान जो है इसका अलग है। एक क्रम से पश्चिम से पूर्व की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ेंगे, ठीक है। पश्चिम से पूर्व की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आपका ये सबसे पहले नंगा पर्वत से शुरू करेंगे और कहाँ चले आएंगे, नामचा बरवा पर्वत तक आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हम लोग पर्वत चोटियों को बनाएं। सबसे पहले यहाँ पर जो आपकी पर्वत चोटी है ये आपकी है नंगा पर्वत, ठीक है। कौन सा पर्वत है, तो आपका है नंगा पर्वत, ठीक है, नंगा पर्वत। आप साथ में बनाते चलेंगे, लिखते चलेंगे, ठीक है, नंगा पर्वत। इसके बाद यहाँ पे जो है पेन हमारे ख्याल से दिख नहीं रही होगी सही, ठीक है, चेंज कर लेते हैं। आ, <clears throat> हाँ, ये आपका नंगा पर्वत है। नंगा पर्वत के बाद, नंगा पर्वत के बाद आपका यहाँ पर बना सकते हैं हरा मोस, ठीक है, हरा मोस, ठीक है, ये आपका हो जाएगा हरा मोस। नंगा पर्वत, नंगा पर्वत के बाद हरा मोस, ठीक है।
इस हरामोश के बाद अगर आप बात करें तो सीधे चलते हैं उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड में चलते हैं और वहां पर जो है आपका सबसे पहले उत्तराखंड में सबसे पहले कौन सी मिली थी, एक बार आपको फिर से दिखा दे रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, बंदरपूंछ, ठीक है, बंदरपूंछ, फिर चौखंभा, फिर कामेत, ठीक है, बंदरपूंछ, फिर चौखंभा, फिर कामेत, यही था। तो यहाँ पर भी हम वही करेंगे। सबसे पहले उत्तराखंड में जो है आपकी यहाँ बन जाएगी बंदरपूंछ, ठीक है, बंदरपूंछ, है ना। फिर उसके बाद जो है आपकी मिल जाएगी बंदरपूंछ के बाद जो है मिल जाएगी चौखंभा, फिर कामेत, फिर केदारनाथ, ठीक है, चौखंभा, चौखंभा, ठीक है, चौखंभा। और फिर जो है यहीं पर आपकी मिल जाएगी कामेत, है ना, चौखंभा, फिर आपकी है कामेत, ठीक है, केदारनाथ, और फिर दूनागिरी, फिर बद्रीनाथ, ठीक है, ये आपकी पड़ेगी यहाँ पर केदारनाथ, ठीक है, केदारनाथ, और यहाँ पर पड़ेगी आपकी दूनागिरी, ठीक है, दूनागिरी, और यहाँ पर पड़ जाएगी फिर आपका बद्रीनाथ, ठीक है, बद्रीनाथ। क्रम से याद करने के लिए ये आपका जरूरी है, बद्रीनाथ, ठीक है, बद्रीनाथ हो जाएगी। फिर उसके बाद जो है बद्रीनाथ नीचे आएंगे त्रिशूल, फिर नंदा देवी, ठीक है, त्रिशूल, और फिर जो है आपकी नंदा देवी, ठीक है, यानी नीचे यहाँ पर बना देंगे आप त्रिशूल, त्रिशूल, ठीक है, त्रिशूल, और फिर यहाँ पर जो हो जाएगा आपका नंदा देवी। हालांकि इसी बीच में जो है नंदकोट भी है, यहाँ पे जो आप नंदकोट को भी बना सकते हैं, ठीक है, नंदकोट, है ना, ठीक है। इसके बाद जो है अगर आप आए सीधे नेपाल में चले चलें तो नेपाल में आपको जो है एपी, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, नेपाल में आ जाइए तो नेपाल में यहाँ पर जो है आपका सीधे एपी है, ठीक है, एपी, एपी के बाद जो है आपका धौलागिरी, फिर अन्नपूर्णा है, यानी यहाँ पर जो है आपकी धौलागिरी, ठीक है, धौलागिरी, अब फिर जो है आपका यहाँ पर अन्नपूर्णा, ठीक है, अन्नपूर्णा मिल जाएगी, अन्नपूर्णा, ठीक है, अन्नपूर्णा। अन्नपूर्णा के बाद मा, माका, अ, मनसालू, मनसालू, गौरी शंकर, चायो, ठीक है, यहाँ आपका मिल जाएगी मनसालू, गौरी शंकर, ठीक है, गौरी शंकर, ये आपकी हो जाएगी। फिर यहाँ आपका है चायो, ठीक है, चायो, चायो मिल जाएगी। फिर आपका माउंट एवरेस्ट जो आपका यहाँ पे आ जाइए माउंट एवरेस्ट, ठीक है, माउंट एवरेस्ट। और फिर यहाँ पर आपका माउंट एवरेस्ट के बाद आपका पड़ जाएगी <clears throat> मकालू, ठीक है, माउंट एवरेस्ट, फिर मकालू, फिर कंचनजंगा, ठीक है। यहाँ पे आपके आ जाएगी मकालू और यहाँ पे आ जाएगा कंचनजंगा, ठीक है, कंचनजंगा, है ना, कंचनजंगा आ जाएगा। और यही जो है अरुणाचल प्रदेश में लेके चले जाइए तो अरुणाचल प्रदेश में ये आपका आगे बढ़ा दीजिए, थोड़ा सा दिखाई दे रहा होगा, हाँ ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में आपको मिल जाएगा नामचा बरवा, ठीक है, नामचा बरवा, है ना, नामचा बरवा यहाँ पर आपको मिल जाएगा। नमस्कार, नमस्कार भाई, ठीक है, नामचा बरवा मिल जाएगा। अब ये है किस क्षेत्र में, अगर हम देखें तो ये आपका जो है, ये आपका पड़ जाता है जम्मू कश्मीर में, ठीक है, जम्मू कश्मीर में कलर सही नहीं है, ठीक है, ये आपका है जम्मू कश्मीर, है ना, जम्मू कश्मीर पड़ जाएगा। और यहां से लेकर नंदा देवी तक ये आपका है उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड, ये आपका उत्तराखंड में पड़ जाएगा। यहां से लेकर के मकालू तक ये, ये आपका हो जाएगा मकालू माउंट ये नेपाल में, ठीक है, नेपाल, नेपाल में पड़ जाएगा। और ये जो है आपका नेपाल आ, नामचा बरवा नहीं, हाँ, ये आपका अरुणाचल प्रदेश में पड़ेगा, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, ये आपका अरुणाचल प्रदेश में पड़ेगा, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। और कंचनजंगा जो है आपकी नेपाल और आ, सिक्किम बॉर्डर पर है, ठीक है, सिक्किम, नेपाल और सिक्किम बॉर्डर पर आपका है, ठीक है। ये अवस्थिति है पूरे पर्वतीय क्षेत्र के। राज्य को भी नाम लिख दीजिए, एकदम लिख दिए, लिख दिए ललित जी। ये आपका नंगा पर्वत हरामोश जम्मू कश्मीर में बंदरपूंछ से लेकर के नंदा देवी तक उत्तराखंड में पड़ेगी। और यहां से यानी एपी से लेकर मकालू तक नेपाल में पड़ेगी। कंचनजंगा नेपाल और सिक्किम बॉर्डर पर है। और यहीं पर जो है आपका कंचनजंगा जो है ये अरुणाचल प्रदेश में है। इसके बारे में कुछ और बातें, जानिए। जो आपकी जो है कंचनजंगा है, ठीक है, कंचनजंगा की अगर हम बात करें तो भारतीय हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, भारतीय हिमालय की, याद रखिएगा। और हिमालय में जो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी आपकी है वो कंचनजंगा है। यानी ये जो आपकी कंचनजंगा है ये हिमालय, भारतीय हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, जबकि भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है वो आपकी माउंट केटू है, केटू है, ठीक है, गाडविन ऑस्टिन जिसे कहा जाता है, कराकोरम इस रेंज में है। हालांकि वो ट्रांस हिमालय का भाग है, हिमालय का भाग नहीं है। भारतीय हिमालय की सबसे, भारतीय हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा होगी और भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है वो केटू होगी। अब पूरे विश्व की सबसे ऊंची चोटी और हिमालय की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट होगी, ठीक है, ये आपकी बात इसमें आती है, ठीक है। और कुमायूं हिमालय उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी, कुमायूं हिमालय उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी होगी, ठीक है, कौन सी होगी? तो आपकी नंदा देवी होगी, याद रखिएगा। कुमायूं हिमालय का सीधा सा मतलब है कि आपका उत्तराखंड के हिमालयी क्षेत्र, उत्तराखंड के हिमालयी क्षेत्र को हम कुमायूं हिमालय के नाम से जानते हैं, ठीक है, बात क्लियर हो गई होगी यहाँ पर। और हिमालय की भारतीय क्षेत्र में दूसरी सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो आपकी हो जाएगी नंगा पर्वत, ठीक है, नंगा पर्वत जो है दूसरी हिमालय की सबसे ऊंची चोटी होगी भारतीय हिमालय की, ठीक है, भारतीय हिमालय की। इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। इसके अलावा आ, कुछ जो है इसमें आ, दर्रे भी हैं जो कि आपका अलग अलग जगहों पर देखने को मिलते हैं। थोड़ा सा ओवरव्यू हम लोग दर्रों का भी ले लेते हैं। कल की डेट में जो है हम लोग इसके दर्रों के जो है आ, एक फिगर बना करके उसको समझने का प्रयास करेंगे। फिलहाल यहाँ पर आपको दिखा दे रहे हैं, ये आपका जो है ग्रेटर हिमालय है। ग्रेटर हिमालय में जो दर्रा है इसको हम सेंटर में लेकर ग्रेटर हिमालय और मध्य हिमालय के दोनों के जो है कुछ दर्रे यहीं पर क्लियर कर लेते हैं। तो हमें सबसे पहले सेंटर में लेना होगा श्रीनगर को, ठीक है, आप याद रखिए श्रीनगर को। श्रीनगर आप देख रहे होंगे ये है आपका श्रीनगर के चारों तरफ के दर्रों को एक साथ दिमाग में अगर हम बैठा लें तो हमें जो है दो दर्रे मध्य हिमालय के, दो दर्रे बृहद हिमालय के आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। तो मध्य हिमालय के दर्रों की बात करें तो आपका पीर पंजाल जो कि जाता है जम्मू से मार्ग, ठीक है, जम्मू से लेकर श्रीनगर को जाता है।
और यहीं पर जो है आ, नहीं फिर ये बॉर्डर पे लेके जाता है, पाकिस्तान के बॉर्डर पे ले जाता है, जम्मू नहीं ले जाता है, ठीक है, ये सुधार लीजिएगा। ये आपके किनारे साइड ले जाता है, जबकि जम्मू की तरफ ले जाने का मार्ग जो है बनिहाल है, बनिहाल दर्रा, ठीक है। बनिहाल दर्रा श्रीनगर से जम्मू का मार्ग प्रदान करता है। और यहीं पर जो है बुर्जिला दर्रा ये गिलगित को ले जाता है, ठीक है, गिलगित, गिलगित को ले जाता है, ठीक है, गिलगित को ले जाता है। और यहीं पर अगर हम बात करें तो जोजिला दर्रा, ये जोजिला दर्रा जो है आपको लेह तक ले जाता है, ठीक है, लेह तक ले जाने का काम यहाँ पर करता है जोजिला दर्रा, ठीक है। यहीं पर एक हिमाचल प्रदेश में दर्रा आता है नीचे, ठीक है, ये नीचे आता है हिमाचल प्रदेश में, जो आपका है बड़ा लाचाला, ठीक है, बड़ा लाचाला, बड़ा लाचाला दर्रा जो है ये आपका से हिमाचल प्रदेश के क्षेत्र को जोड़ने का काम करता है लेह से, ठीक है, लेह से हिमाचल प्रदेश के क्षेत्र को लेह से जोड़ने का काम करता है। लेह टू मंडी, मंडी हिमाचल प्रदेश में होगी, वहां से जोड़ने का काम आपका इसके द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो ये जो है आपके यहाँ के दर्रे रहे जो कि थोड़ा सा महत्वपूर्ण है, यहाँ से क्वेश्चन आपके आए हुए हैं। फिलहाल नया टॉपिक दर्रा जो है बृहद हिमालय के जो दर्रे हैं इनकी चर्चा हम लोग कल करेंगे फ्रेश तरीके से, और एक आरेख बना करके उन दर्रों को समझने का प्रयास करेंगे। आप भी उसको साथ में बना लीजिएगा, ठीक है। ब्लैंक मैप आप जो है आ, भारत का लेकर रखिएगा, ठीक है, जिसपे आप इन दर्रों को ड्रॉ कर लेंगे। तो मिलते हैं हम लोग कल की क्लास में, और सीक्वेंस में सभी Classes जीएस की अगर अध्ययन करना चाहते हैं तो ऐप पर जाएं। मिनिमम चार्ज पांच सौ रुपए में मात्र संपूर्ण जीएस क्रमबद्ध तरीके से वहां दिया जा रहा है। टेस्ट सीरीज उसके साथ फ्री है, और साथ ही साथ कुछ स्पेशल Classes भी हमारी उस पर चलेंगी जो कि आपकी परीक्षा के नियत से महत्वपूर्ण होगी, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं कल की फिर क्लास में जो है दर्रों के साथ।